हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं। ये टॉपिक आज के न्यूज़पेपर द Indian Express के अंदर में छपा हुआ था। 25 सितंबर 2022 के न्यूज़पेपर ले सकते हो, वहाँ पे आपको एजुकेशन कॉलम के अंदर में ये आर्टिकल दिख जाएगा आपको। और ये आर्टिकल सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल है क्या? तो आर्टिकल बात करता है कि 10 गलतियाँ जो नए IGNOU स्टूडेंट्स अवॉइड करते हैं, ठीक है, अवॉइड करना चाहिए, अवॉइड करते नहीं है, अवॉइड करना चाहिए, शुड अवॉइड, ठीक है, उसके बारे में आर्टिकल है। ऐसी कौन सी 10 गलतियां होती हैं जो स्टूडेंट्स को करने से बचना चाहिए, इसके बारे में बात करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। जब मैंने पढ़ा तो मुझे ऐसा लगा कि ये तो फैक्ट बता रहा है, रियलिटी आज का यही है। ये गलतियां अक्सर स्टूडेंट्स करते हैं जिसके कारण से उनके नंबर कम आते हैं। आगे का जो फ्यूचर वो कहते हैं कि यार मेरा ये मिल नहीं रहा, ये कोर्स कर नहीं पा रहा, अच्छे कॉलेज में Admission नहीं हो पा रहा, उसका रीज़न ये 10 गलतियाँ होती हैं, ठीक है। उसके बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे। आप सभी से स्टूडेंट से एक रिक्वेस्ट रहेगी कि वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे आप चीज़ों को बारीकी से समझ सकें, ठीक है। और बहुत ज़्यादा यूज़फुल आर्टिकल ये आर्टिकल होने वाला है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। सबसे पहले दोस्तों मैं आर्टिकल का आपको दूसरे पेज पे ले आता हूँ, जहाँ पे मैंने डिटेल सारा ले लिया है और आपको अच्छे से समझा सकूँ। तो आज की इस वीडियो के अंदर में हम बात कर रहे हैं 10 गलतियों के बारे में जो स्टूडेंट्स को करने से बचना चाहिए, ठीक है, उसके बारे में बात करेंगे। अभी जो पूरा टाइम पीरियड है, किसका टाइम पीरियड चल रहा है, तो भैया कॉलेज के अंदर में Admission का टाइम पीरियड चल रहा है। सभी स्टूडेंट्स कॉलेज के अंदर में Admission लेना चाहते हैं, चाहे जो भी ट्वेल्थ पास किए हों, चाहे बीए के बाद, ग्रेजुएशन के बाद एमए करना चाहते हो, कोई भी डिग्री करना चाहते हो, डिप्लोमा करना चाहते हो, सर्टिफिकेट कोर्स करना चाहते हो, उसके लिए क्या है, पूरा तरह से ना भाग दौड़ चल रही है, रश चल रहा है, रश का माहौल है Admission के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है, बहुत सारे जो कैंडिडेट होते हैं, जो बहुत सारे स्टूडेंट्स होते हैं, वो Admission नहीं मिल पाता है उनके फेवरेट कॉलेज के अंदर में जहाँ पर वो करना चाहते हैं, ठीक है, या फिर वो जिस कोर्स के लिए पढ़ना चाहते हैं उसमें नहीं मिल पाता है। उसके बाद अगर उन्हें Admission नहीं मिला तो उनके पास एक ऑप्शन क्या बचता है कि ओपन से हम पढ़, पढ़ लें, ठीक है, किसी ओपन कॉलेज से पढ़ लें, ठीक है। ओपन कॉलेज के अंदर में कई सारे आते हैं, जैसे sol, ठीक है, School of open learning जो Delhi University का एक पार्ट है, IGNOU, ठीक है, IGNOU भी एक ओपन कॉलेज के तौर पर ये जो ऑनलाइन डिस्टेंस लर्निंग, ठीक है, और ऑनलाइन लर्निंग दोनों तरह से वो प्रोवाइड करवाता है। और भी बहुत सारे जो हैं इस तरह के प्रोग्राम चलते हैं, ठीक है, अलग अलग ऑर्गेनाइजेशन है जो इस तरह की लर्निंग प्रोवाइड करवाती हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं कि जब उनके फेवरेट कॉलेज के अंदर में या फेवरेट कोर्स नहीं मिलता है तो क्या करते हैं, वो दूसरे तरफ ऑप्शन की ओर जाते हैं जो ऑप्शन के तौर पर ओपन दिखता है। अगर हम रेगुलर वाली जो कॉलेज में पढ़ रहे होते हैं तो हमारा थोड़ा स्टडी का माहौल अलग होता है, ठीक है, जो साथ में पढ़ने वाले जो हमारे क्लासमेट्स होते हैं उनका माहौल अलग होता है, उसके कारण से हम पढ़ पाते हैं और अच्छे नंबर लाते पाते हैं, ठीक है, हम एक तरह से कॉम्पिटिटिव तैयार होते हैं। पर जब हम ओपन की ओर जाते हैं ना तो वहाँ पे कॉम्पिटिटिव का माहौल ही नहीं होता, प्रतियोगिता की माहौल ही नहीं रहता, तो बहुत सारी चीज़ें हम खो देते हैं। तो क्या चीज़ें हैं, किस तरह की कमियाँ हैं, उसके बारे में बात करेंगे।
सबसे पहले मैं बताऊं दोस्तों, तो IGNOU के अंदर में ऑलमोस्ट 33 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स हर साल पढ़ते हैं, ठीक है। IGNOU के थ्रू, डिस्टेंस लर्निंग के थ्रू, IGNOU के थ्रू पढ़ते हैं। और IGNOU किसी एक पर्टिकुलर रीजन के अंदर में वर्क नहीं करता, ऑल ओवर इंडिया के अंदर में वर्क करता है। इवन बाहर के भी जो विदेशी बच्चे हैं ना, बाहर से आउट ऑफ इंडिया के भी बहुत सारे स्टूडेंट्स IGNOU के अंदर में इनरोल करते हैं और IGNOU के अंदर में स्टडी करते हैं, ठीक है। तो ऑलमोस्ट 33 लाख से ज़्यादा स्टूडेंट्स को IGNOU एजुकेशन प्रोवाइड करता है, ठीक है। बहुत बड़ा नंबर है। तो अगर इतना बड़ा नंबर है तो स्टूडेंट्स के अंदर में कहीं ना कहीं थोड़ी सी कमियां रहती हैं, जिसके कारण से चीज़ें अच्छी नहीं हो पाती हैं। मैंने भी, मैं भी एक IGNOU का स्टूडेंट हूँ, मैंने भी ये सारी चीज़ें दो दस पॉइंट्स के बारे में बात करने वाला हूँ ना, मेरे अंदर में भी एक कमियाँ थी, ठीक है, जिसके बारे में यहाँ पे मैं बात करने वाला हूँ। और अपनी कमियों के बारे में बात करना बहुत बड़ी बात होती है, सब नहीं कर पाते हैं, सब अपनी कमियों को झाँक नहीं पाते हैं। तो यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं एक एक से। देखो, सबसे पहले यहाँ पे पहला नंबर आता है हमारा कि जो सब्जेक्ट का हमें चुनना होता है ना कि हमें किस सब्जेक्ट, हमें कोई सब्जेक्ट चाहिए। सपोज करो मैंने यहाँ पे Ma History लेने की डिसाइड किया कि मैं Ma History पढ़ूंगा, ठीक है। Ma History मैंने सोच लिया पढ़ूंगा, तो Ma History के अंदर में कौन कौन से सब्जेक्ट होते हैं, फर्स्ट ईयर में कौन कौन से सब्जेक्ट मिलेंगे, ठीक है, कितने हमें सब्जेक्ट लेने चाहिए। तो यहाँ पे जो बात होती है ना कि ग्रेड में बात होती है कि कितने टोटल मतलब स्कोर होना चाहिए। तो टोटल मान लो 32 ग्रेड के सब्जेक्ट हमें लेने हैं, 32 ग्रेड के सब्जेक्ट चाहिए, ठीक है। तो IGNOU के अंदर में तो कौन कौन से सब्जेक्ट लूँ, कौन सा सब्जेक्ट मेरे आगे लिए यूजफुल है। तो कई सारे बच्चे जो होते हैं वो सोचते हैं यार ये वाला सब्जेक्ट अच्छा ले लेता हूँ, पर उस सब्जेक्ट के बारे में उनको नॉलेज प्रॉपर नहीं होती। तो सब्जेक्ट चुनते समय हम बहुत सारी गलतियां करते हैं जो आगे हमारे नंबर के ऊपर इंपैक्ट दिखता है, हम अच्छे नंबर नहीं ला पाते हैं। तो जब भी आप सब्जेक्ट चुनो ना, तो जो आपके सीनियर रहे हैं, ठीक है, जो इस कोर्स को पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है, उनसे एक बार राय मशवरा लो, ठीक है। जो भी आपके टीचर हैं, जो प्रोफेसर हैं, जिनके थ्रू आप, जिनके सलाह से आप IGNOU में Admission ले रहे हो, ठीक है, उनसे एक बार बात करो, उसके बाद आप अपने सब्जेक्ट का सिलेक्शन करो, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे दूसरा यहाँ पे गलती क्या रहती है कि अपना जो यूज़र नेम पासवर्ड, हम जैसे IGNOU के अंदर में Admission लिया तो Admission लेने के बाद ना हम यूज़र नेम पासवर्ड भूल जाते हैं, ठीक है, छोड़ देते हैं, लिखा लिखा नहीं, हम लिख के संग सेव नहीं करते, ठीक है, उसको छोड़ देते हैं। और बाद में जब सेकेंड ईयर के लिए Admission लेना होता है या फिर Admission मान लो आपकी कैंसिल हो गई, क्योंकि IGNOU का प्रोसेस क्या होता है कि आप जैसे ही फ़ी पे कर देते हो, Admission के लिए रजिस्ट्रेशन करने के बाद फ़ी पे कर देते हो, तो ये नहीं होता तुरंत रजिस्ट्रेशन हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। वो ऑलमोस्ट आपका 30 दिन का टाइम ले लेता है, 15 से 30 दिन का टाइम लेता है। 30 दिन बाद जाकर आपको आईडी कार्ड मिलता है अगर आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हुआ तो। अदरवाइज क्या होता है, आपका रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है और आपकी फ़ीस रिफंड आनी होती है, ठीक है। अब इस कंडीशन में क्या होता है कि अगर आप यूज़र आईडी पासवर्ड भूल गए तो आपका फीस हो गया, ठीक है, आप गए, पैसे आपके ख़त्म, ठीक है। तो ये चीज़ें भी एक गलती के तौर पर रहती है। तो जो भी आपका यूज़र आईडी है, जो भी आपने पासवर्ड बनाया उसको कहीं लिख कर रख लें, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा आपके लिए। यहाँ पे तीसरा चीज़ क्या रहता है कि जो भी आप मतलब कर रहे हो, जैसे मान लो आपने सोचा कि मैं एमए करना चाहता हूँ, ठीक है, तो एमए करना चाहता हूँ तो एमए के अंदर आपकी काबिलियत क्या है, क्या आप एमए के लायक स्टूडेंट हो, ठीक है। Ma History मतलब Ma History करना चाह रहे हो तो हिस्ट्री आती है क्या आपको, क्या पता आप मान लो संस्कृत के स्टूडेंट हो, ठीक है, या फिर आपकी काबिलियत कुछ और हो, ठीक है। तो सबसे पहले ना आप अपने आप को उसको जानो कि इस रोल के अंदर में आप फिट हो या नहीं हो, ठीक है। इंजेक्शन मतलब क्या होता है, चूल्हा होता है, जो इलेक्ट्रिक वाला चूल्हा होता है, तो चूल्हे की बात नहीं कर रहा। इंजेक्शन प्रो, इंडक्शन प्रोग्राम मतलब क्या होता है कि ऐसा कुछ नया, ठीक है, जिस रोल के अंदर में फिट करना, ठीक है। मतलब मान लो मुझे टीचिंग नहीं आती है बट मैं अपने आप को टीचिंग के रोल में फिट करने की कोशिश कर रहा हूँ, तो इस तरह की चीज़ें ना हो। अगर नाच ना जाने आंगन टेढ़ा वाला होता है ना, कि जिसको वो चीज़ आता ही नहीं, अगर उससे वो काम करवाओगे तो गलत कर देगा, ठीक है। ये चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा है, सिंपल सी बात ये है। तो जो चीज़ आपको आता है, ठीक है, जिस चीज़ में आपको महारत हासिल है उस चीज़ के लिए जाओ, वो बेटर रहेगा आपके लिए। अगर आपको Ma History आता है, हिस्ट्री आपको पढ़ने में समझ में आ रहा है, हिस्ट्री ले लो, ठीक है। पॉलिटिकल आ रहा है, पॉलिटिकल ले लो। ये नहीं कि दोस्त आपने हिस्ट्री लिया तो दोस्त मैंने भी हिस्ट्री ले लिया, ये मत करो। यहाँ पे तीसरे पॉइंट में एक आ गया। चौथे पॉइंट का नॉर्मल सा बात यहाँ पे करते हैं कि हम Admission लेने के बाद वेट करते हैं, और जो ओपन से स्टूडेंट्स होते हैं ना उनको वेट करने की बहुत अच्छी आदत होती है। तो वो वेट करते हैं किसका, बुक्स का, कि अगर बुक्स IGNOU के थ्रू आ जाएगा तब मैं स्टार्ट करूंगा पढ़ना। अभी तो बुक भी नहीं आया, अभी क्या पढ़ना, अभी तो बहुत टाइम है यार, साल में तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं, अभी आज रजिस्ट्रेशन करवाया है, ठीक है, महीने भर बाद आईडी आई है, अब क्या पढ़ना, अभी तो महीने भर वेट करो यार, अभी बुक आ जाएगा। तो बुक को आने में बहुत टाइम लग जाता है, ऑलमोस्ट दो से तीन महीना चार महीना टाइम लग जाता है। तो आप IGNOU के बुक का वेट ना करें, ठीक है। तो बुक का वेट ना करें तो क्या करें भाई, कहाँ से पढ़ें, बिना बुक के तो पढ़ नहीं सकते ना, तो क्या करें। तो देखो बाहर में ना नीरज की सपोर्टिंग मटेरियल आती है, सबको पता है, लोकल पब्लिकेशन है नीरज की, जाके वो ले लो, उससे पढ़ लो। अगर वो भी नहीं कर सकते भैया, पैसे नहीं खर्च करना, पैसे नहीं खर्च करना तो IGNOU की वेबसाइट पे जाओ, वहाँ पे IGNOU की सॉफ्ट कॉपी ले लो, ठीक है, सॉफ्ट कॉपी से पढ़ लो यार, पीडीएफ से पढ़ लो, पीडीएफ तो ईजी है, पीडीएफ से पढ़ लो अगर आप ये कर सकते हो तो, ठीक है। यहाँ पे दो ऑप्शन भी होते हैं कि हमें बुक खरीदना है या नहीं खरीदना है। IGNOU ये भी ऑप्शन प्रोवाइड करता है कि अगर कोई स्टूडेंट न्यू स्टूडेंट है तो अगर वो बुक लेना चाहता है तो बुक की फ़ी पे करे, अगर बुक नहीं लेना चाहता है तो बुक के पैसे बचा ले, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन रहता है और पीडीएफ से पढ़ ले, ठीक है। तो यहाँ पे पीडीएफ अवेलेबल है, फ्री में अवेलेबल है, आप पीडीएफ के थ्रू पढ़ लो। अब बुक का वेट मत करो, बुक का वेट करोगे मतलब ह्यूज syllabus होता है, कवर नहीं कर पाओगे टाइम कम टाइम के अंदर में, ठीक है। पांचवा यहाँ पे पॉइंट ये आता है, पांचवी गलती क्या रहती है कि जो IGNOU के असाइनमेंट होते हैं ना, उसको बहुत ज़्यादा लाइटली लेते हैं कि यार क्या असाइनमेंट करना, किसी किसी करवा लूँगा, बहन से करवा लूँगा, ठीक है, छोटी बहन है उससे करवा लूँगा, अरे दोस्त है, गर्लफ्रेंड है, बॉयफ्रेंड है, उससे करवा लूँगा, वो खाली तो बैठा रहता है। और ये लाइटली लेना ना बहुत बड़ी गलती होती है असाइनमेंट को। असाइनमेंट की लाइटली लेने का क्या होता है कि यार पाँच ही क्वेश्चन तो करने हैं, ठीक है, तीन घंटे के अंदर में हो जाएगा, अरे आराम से कर लेंगे, अभी तो बहुत टाइम है, तीन महीना पहले दे दिया असाइनमेंट, इकतीस तारीख को जमा होता है, इकतीस मार्च को जमा होगा, इस तरह की थिंकिंग होती है दोस्तों, मेरी भी थी, ठीक है, मैं सच कह रहा हूँ, मैं झूठ बोलने वाली बात नहीं कि मेरी भी थिंकिंग यही थी कि यार इकतीस मार्च तक होगा भी तो बहुत हो जाएगा, एक दिन में ये, ये दो तीन क्वेश्चन करके ख़त्म कर दूंगा, दो दिन के अंदर में एक असाइनमेंट। बट जब आप बैठोगे ना करने के लिए तो आपकी हाथ ना, मतलब जो दिल है ना, आपके हाथ में आ जाएगी निकल कर, क्योंकि जो क्वेश्चंस के आंसर नहीं मिल रहे होते इतने ह्यूज होते हैं। Ma History का मैं बता रहा हूँ स्पेशली, ठीक है। तो आपको धीरे धीरे करके प्रिपेयर करना चाहिए और असाइनमेंट बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है आपके Exam के प्रिपरेशन के लिए, क्योंकि आप उससे ना पूरी किताब खोल के रख देते हो कि क्या किधर से ढूंढना है, ठीक है। तो वो चीज़ें, तो असाइनमेंट को लाइटली ना लें। लाइटली ना लेने का रीज़न एक ये भी होता है कि असाइनमेंट के जो नंबर होते हैं ना, आपके जो फाइनल मार्क्स होते हैं उसको बूस्टअप करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, फाइनल स्कोर को बढ़ाने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं। और स्कोर अगर नंबर अच्छे बन रहे हैं ना फाइनल में, तो आप अगर मान लो net के लिए जा रहे हो, ठीक है, तो net में क्या होता है कि अगर यार पचास परसेंट से कम है तो आप एलिजिबल ही नहीं हो net के लिए, ठीक है। तो अगर उस समय पे आपको लगे कि आपके forty nine point nine percent है, एक परसेंट, जीरो पॉइंट वन परसेंट से आप रह गए net का Exam देने से, तो आपको बहुत फील होगा। और वो जीरो पॉइंट वन परसेंट जो है ना आपके असाइनमेंट के हैं, ठीक है, तो फिर और ज़्यादा फील होगा। तो असाइनमेंट बहुत ज़्यादा अच्छा होता है आपके नंबरों को बूस्ट करने के लिए दोस्तों, ठीक है। पर सब्जेक्ट में मान लो सौ में से नंबर मिल रहे हैं, ठीक है, दो सौ नंबर का सब्जेक्ट का पेपर है, ठीक है, जिसमें सौ नंबर में से आपके फ्री में असाइनमेंट से सत्तर अस्सी नंबर मिल जाते हैं, और पेपर करके आए तो उसमें मान लो चालीस पचास नंबर का करके आए, आप उतना अच्छा नहीं करके नहीं आए, फिर भी आपके नंबर तो बहुत बन गए ना यार, डेढ़ सौ नंबर ऑलमोस्ट मान के चलो कवर हो गया, ठीक है। तो ये असाइनमेंट बहुत ज़्यादा यूज़फुल है, तो इसको लाइटली ना लें, ये सजेशन रहेगा सभी स्टूडेंट्स के लिए। और ये हमेशा ऐसा स्टूडेंट्स करते ही हैं IGNOU के अंदर में, ठीक है, मैंने भी किया और बाकी लोग भी करते हैं। पाँच छठा यहाँ पे हम बात करते हैं कि जो लैब कोर्स होते हैं ना, बहुत सारे जो हम सब्जेक्ट सेलेक्ट करते हैं, तो वहाँ पे हम लैब कोर्स के लिए ना रजिस्टर ही नहीं करते, रजिस्टर करने से ही अवॉइड कर देते हैं। क्या रजिस्ट्रेशन करना लैब कोर्स के लिए। अब लैब कोर्स होता है क्या है, तो बहुत सारे कोर्स के अंदर में लैब कोर्स आता है, ठीक है, लैब की प्रैक्टिस करना, ये सारी चीज़ें। तो जिस तरह से असाइनमेंट इंपॉर्टेंट है ना, उसी तरह से लैब कोर्स भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। उसके लिए पर अलग से रजिस्ट्रेशन करना होता है, जाकर रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, उसके बाद आपको लैब कोर्स की स्टार्टिंग होती है और वहाँ से लैब कोर्स का आप पढ़ाई कर सकते हो, ठीक है। वो भी उसके नंबर जुड़ते हैं असाइनमेंट की तरह, फ्री के नंबर होते हैं, उसको लेना चाहिए। अगर आप नहीं ले रहे हो लैब कोर्स, क्या हटा क्या लेना, पैसे क्यों खर्च करना, क्यों बिना फालतू में टाइम वेस्ट करना, वो लैब कोर्स नहीं ले रहे हो तो आपके लिए बेनिफिट नहीं होने वाला है, आपका उसका इम्पैक्ट आपके नंबरों पर आगे चल के दिखेगा, ठीक है। एक यहाँ पे सातवां गलती ये रहता है कि जो स्टूडेंट्स होते हैं एक बार Admission करवाने के बाद ना स्टडी सेंटर जाते ही नहीं है। क्यों क्यों नहीं जाते? तो स्टडी सेंटर का जो मैसेज आता है ना कि आपकी क्लासेस यहाँ पे स्टार्ट होने वाली है, उस पर लिखा होता है कि नॉट कंपलसरी, ठीक है, मन है तो आओ, नहीं मन है तो मत आओ। भैया ऐसा गलती मत करो कि स्टडी सेंटर ना जाओ। अगर स्टडी सेंटर मिला है ना तो आप जाओ, एटलीस्ट ये ट्राई करो कि महीने में एक बार जाओ, पर जाओ, ठीक है। ये नहीं कह रहा मैं कि एकदम हर रोज ही जाओ, हर संडे जाओ, ठीक है, जब भी बुला रहे हैं तब जाओ, ऐसा नहीं। महीने में एक ही बार जाओ अगर आप पॉसिबल नहीं है तो, ठीक है। अगर पॉसिबल है तो रेगुलर जाओ, बहुत बेटर है।
अगर पॉसिबल नहीं है तो एटलीस्ट महीने में एक बार जाओ। उससे क्या होगा, आपका ना कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है लोगों के सामने देखने का, पढ़ने का। जो प्रोफेसर है, जो पढ़ाने वाला एक्सपर्ट है ना, सामने में जो लेक्चर आ रहा है, प्रोफेसर जो पढ़ा रहा है, उसको, उससे आप जब मिलोगे ना फेस टू फेस, तब आपके अंदर की चीज़ें खुलेंगी कि हाँ ये चीज़ें कमी है मेरे अंदर में, आप उसको जान पाओगे, फिर आप अच्छे से सीख पाओगे, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो आप लेक्चर जो मतलब स्टडी सेंटर उसको छोड़े ना, ठीक है, उससे एटलीस्ट एक ही बार जाएं महीने में पर जाएं। अगर आप कैपेबल हैं जाने का, जब भी क्लासेस लग रही हैं तो जाएं ज़रूर, नहीं है कैपेबल तो वो जाएं। और जो भी अपडेट होता है ना किसी कोर्स के रिगार्डिंग, किसी नए चीज़ के रिगार्डिंग, वो आपको स्टडी सेंटर से ईजिली मिल जाता है। अगर आप जाते रहोगे तभी आपको पता चलेगा, ठीक है। आठवीं गलती क्या रहती है कि जो कंसल्ट नहीं करते। नॉर्मली स्टूडेंट्स ने मान लो कोई कोर्स लिया उन्होंने, ठीक है, कुछ भी चीज़ें ना, तो वो अपने सीनियर से या फिर अपने कोऑर्डिनेटर से कोई कंसल्ट नहीं करते। क्या कंसल्ट करना भाई, मैंने बारहवीं पास कर लिया, अठारह साल का हो गया, अब अपना डिसीजन अपने हाथ में, ये स्टूडेंट सोचते हैं, ठीक है। मैं भी ऐसा सोचता था, ठीक है। मैंने जैसे सेकंड ईयर में Admission ले रहा था मैं, तो सेकंड ईयर में Admission लेते समय मुझे समझ में नहीं आता कौन कौन सा सब्जेक्ट लूँ, ठीक है। अब मैंने किसी से पूछा कि भाई ये बता वो बता, किसी ने सब्जेक्ट सेलेक्ट जब मुझे बता दिया, जब मैं पेपर देने गया ना, तब मुझे लगा यार ये जब पेपर देने गया, पेपर से पहले जब मैंने पढ़ना स्टार्ट किया ना, तब मुझे लगा यार ये सब्जेक्ट लेना मेरी लाइफ की सबसे बड़ी गलती है, ठीक है। फिर बाद में मैंने एक वीडियो बनाया कि कौन कौन सा सब्जेक्ट सेलेक्ट करना चाहिए, ठीक है, फ़ायदा क्या है, नुकसान क्या है, वो मैंने बाद में बताया बनाकर, ठीक है। जब मुझे खुद मैं प्रॉब्लम में फंसा तो, तो हम क्या करते हैं, कंसल्ट ही नहीं करते। अगर आप कोई भी सब्जेक्ट सेलेक्ट कर रहे हो, कोई भी कोर्स सेलेक्ट कर रहे हो, तो सबसे पहले जाके ना कंसल्ट करो जो बंदा उस फील्ड से जुड़ा हुआ है। अगर आप Ma History पढ़ रहे हो तो आप Ma History का मुझसे कॉन्टैक्ट करो, ठीक है, मैं आपको बताता हूँ कि क्या चीज़ें कैसे हैं। अगर MA political है तो कोई MA political वाला जो बंदा है उससे कांटेक्ट करो, ठीक है। अपने कॉलेज में जाओ, वहाँ से पूछो, अपने सर से पूछो, अपने फादर से, मदर से, अगर उतने कैपेबल हैं तो उनसे पूछो, उनसे बात करो, वो आपको बताएंगे, ठीक है। एक चीज़ ये रहता है। नो वाह भाई, ये वाला जो प्रॉब्लम है ना मेरे पास पेपर के दौरान में ना, अगर मान लो मुझे दिन भर में दस कॉल आ रहे हैं ना, तो दस में से आठ कॉल पे ना यही क्वेश्चन होता था लैंग्वेज का कि सर मैंने इंग्लिश चुना था पर मैंने पढ़ा नहीं, हिंदी में कर दूं? सर आपने ना हिंदी में पढ़ा रखा है और मुझे मैंने इंग्लिश सब्जेक्ट चुना था, हिंदी में कर दूंगा तो नंबर मिलेगा क्या? सर इंग्लिश में ना अवेलेबल नहीं है, हिंदी में सारी वीडियो मिल रही है, हिंदी में ही मैंने पढ़ा है, हिंदी में कर दूँ क्या? ठीक है सर मैंने इंग्लिश में पढ़ा है, हिंदी में नहीं आ रहा कहीं भी, इंग्लिश में कर दूँ क्या? हिंदी मैंने चूज़ कर रखा है, ठीक है, हिंदी मुझे लिखने नहीं आती सर, इंग्लिश में कर दूँ। इस तरह से क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है, लैंग्वेज का। तो सबसे पहले आप ये देखो, आप जो भी कोर्स कर चुन रहे हो, क्या आप उस कोर्स के लिए कैपेबल हो, उस लैंग्वेज के लिए कैपेबल हो, ठीक है। मैं हिस्ट्री पढ़ाता हूँ, मैंने हिस्ट्री हिंदी में पढ़ाता हूँ। रीज़न क्या है? सबसे बड़ा रीज़न ये है कि मैंने हिंदी में ही शुरू से पढ़ा, हिंदी मीडियम का स्टूडेंट हूँ, हिंदी में पढ़ता आ रहा हूँ, ठीक है। तो हिंदी मेरे लिए ज़्यादा मतलब यूज टू लगती है कि मैं जल्दी बोल सकता हूँ, जल्दी समझा सकता हूँ, ईजी है। इसका मतलब ये नहीं कि इंग्लिश नहीं आती, ठीक है, इंग्लिश में भी पढ़ाता हूँ, पर वो इंग्लिश मेरे लिए वो लगता है कि मैं अलग, मतलब जैसे मान लो ना किसी आदमी को सूट बूट में पहनाकर खड़े कर रखे हो, ठीक है, वो अलग मुझे लग रहा होता है, अलग देश में जाने जैसा लगता है। बट नॉर्मली हिंदी में क्या है कि मुझे कुछ एग्जाम्पल देना, एट द पॉइंट सोचा, समझा, बनाया, ठीक है, बिना बनाए भी बता दिया तो हाँ वो सेट सेट हो गया कि हाँ ये एग्जाम्पल था, बट इंग्लिश थोड़ा सा अनकंफर्टेबल लग रहा होता है, ठीक है, तो हिंदी मेरे लिए बेटर है, तो हिंदी मैंने चुना। तो वो भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है कि आपने लैंग्वेज क्या चुना है। कई बार होता है हम दिखाने के लिए कि यार आगे चल के ना इंग्लिश बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इंग्लिश चुन लेते हैं, पर इंग्लिश में पढ़ना वो दिक्कत कर जाता है। या फिर होता है कई बार हम सोचते हैं हिंदी यार आसान रहेगा, हिंदी तो शुरू से पढ़ता आ रहा हूँ, हिंदी में तो आराम से लिख दूंगा, पर हिंदी में कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो इंग्लिश में ईजी हैं पर हिंदी में बहुत टफ है, ठीक है। आप जब हिस्टोग्राफी पढ़ोगे ना, M H I zero three, अगर Ma History का कोई स्टूडेंट है, ठीक है, हिस्टोग्राफी पढ़ेगा, तब उसको ये फील होगा कि यार मैं काश इंग्लिश लिया होता, हिंदी क्यों लिया मैंने, ठीक है, क्योंकि उसमें इतने सारे खतरनाक वर्ड है, ठीक है, इंग्लिश में ईजी है पर हिंदी में टफ है, ठीक है, तो ये चीज़ें भी यहाँ पे देखने के लिए मिलती है। तो लैंग्वेज भी चुनना हमें सावधानी से चाहिए यहाँ पे, ये नौवीं गलती हमारी रहती है। दसवां गलती, और ये बहुत ही बेकार गलती होती है और इसका इम्पैक्ट हमारे नंबरों पे डायरेक्ट देखने के लिए मिलता है, नॉट प्रिपेयरिंग फॉर एग्जामिनेशन। हम क्या करते हैं, सोचते हैं यार साल में कितने दिन है, तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है, अब क्या करना है Exam की तैयारी, तीन सौ पैंसठ दिन, तीन सौ पैंसठ चैप्टर भी नहीं है यार, टोटल चैप्टर कितने हैं, चालीस, चालीस चैप्टर ना, एक एक चैप्टर अगर एक एक दिन में करूंगा ना आराम से हो जाएगा, ठीक है, चलो भाई ठीक है। अब क्या हुआ, तीन सौ पैंसठ दिन में से ना सारे दिन भी खत्म हो गए, अब आपके पास टोटल कितने दिन बचे, पचास दिन बचे। पचास दिन बचे तो हम पचास दिन में क्या सोचते हैं यार कितने चैप्टर हैं, चालीस, अरे पचास दिन है अभी तो, क्या अभी से मत्था मारना, आराम से कर लेंगे, चलो भाई दस दिन और ख़त्म हो गए। अब आपके पास बचे कितने, चालीस। अब चालीस बचे, चालीस के बाद आप सोच रहे हो कि यार चालीस है ना, यार ये चैप्टर तो करना नहीं है, ये चैप्टर करना नहीं है, ये चैप्टर करना नहीं है, ये इंपॉर्टेंट है, ये वो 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 ऐसा आराम से ना पंद्रह दिन में हो जाएगा, ठीक है। आपने बोला चल पंद्रह दिन में हो जाएगा, बाकी मैं बुक वुक ले आता हूँ, ठीक है, पंद्रह दिन में कर लूँगा। बुक वुक आते आते ना आपका आधा टाइम खत्म, अब आपके पास बचा हुआ है टोटल पंद्रह दिन, पंद्रह दिन बचा हुआ है, फिर सोचते हो पंद्रह दिन में स्टार्ट करता हूँ, ठीक है, यार अकेले कैसे पढ़ूँ, दोस्त को बुलाता हूँ, यार यूट्यूब पे देखता हूँ, ये यूट्यूब पे तो यार The e nub वाले को मैंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा, ठीक है, फिर मैं पढ़ूँ कैसे, ये सब ऐसा सोचते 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 फिर आपका Exam आ जाता है, फिर आप जाते हो मुँह उठाकर, आप लिख कर आते हो, नंबर नहीं आते, बाद में कहते हो यार मैंने पढ़ा ही नहीं। तो पढ़ोगे नहीं भैया तो कैसे आएगा, प्रिपेयर करना पड़ेगा उसके लिए। अगर कोई कोर्स साल भर का है तो साल भर क्यों दे रहा है, अगर अगर कॉलेज वाले कह रहे हैं कि भैया इस कोर्स का पूरा टाइमिंग साल भर का है, आप फर्स्ट ईयर से सेकंड ईयर में साल भर में जाओगे, तो साल भर में मतलब ये थोड़ा ना कि दो दिन के बाद प्रिपेयर करके आप पहुंच जाओ। अगर दो दिन के अंदर में प्रिपेयर होकर जाना था तो साल भर का टाइम क्यों ले रहे हो उससे, ठीक है, दो दिन का ही टाइम लो, समझ रहे हो मेरी बात। अगर किसी चीज़ के लिए साल भर का टाइम दे रहा है तो साल भर का टाइम मतलब क्या, उसको तैयारी करना है जिससे आप उसको अच्छे से कर सको, ठीक है। तो जो भी इस वीडियो को देख रहे हैं ना दोस्तों, तो मैं रिक्वेस्ट यही करूँगा कि सीरियस होकर पढ़ाई स्टार्ट करें। अगर कहीं पे दिक्कत आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम है, तो मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट करें, मैं आपका डाउट सॉल्व करने के लिए हूँ हमेशा, ट्वेंटी फोर इंटू सेवन हूँ, ठीक है। कभी भी आप कॉल करके डायरेक्टली मुझसे डाउट क्लियर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है।
WhatsApp group में भी Join कर सकते हो, डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो। और हमारे चैनल को The e nub को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो भी इस तरह के अपडेट रहेंगे ना, चाहे IGNOU से रिलेटेड अपडेट हो, चाहे आपके Exam से रिलेटेड अपडेट हो, वो आपको टाइम टू टाइम मिलता जाएगा। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.